फिल्म मेरा नाम जोकर, जीना यहां मरना यहां, इस एक पंक्ती पर बनी भी थी, और कितनी मेहनत से कपूर साहब ने इस फिल्म को, इस पंक्ती को समझाने में खर्च किया, कोई शेर होता है, कविता होती है, कई बार एक शेर को समझाने में पुस्तक लिखती जा सकती है, जैसे मेरी एक कविता में कुछ शक्त है, बड़े सीधे साधे हैं, लेकिन उनका अर्थ करते करते काफी, मस्ती छा जाती है, पद चाप, बुए लफजे रूहानी, इन दो शब्दों का प्रयोग जो है, वो समझने जैसा है, पद चाप चलते वक्त जो रिदम होती है, घर्षन होता है, पाउं का उठाना और उसका नीचे ले जाना, पाउं का जोर, पाउं का कौन, चाल में वजन में, बुए लफजे रूहानी, शब्दों में खुश्बू, रूह से ही आ सकती है, रूह वो फूल दसता है, जो भीतर ही पैदा होकर वहीं से उठता है, और प्पैलता है, कहाँ छुपोगे चहरे से, क्लियर है, हाथों की रेखाउं से, ये भी क्लियर है, आगे गहराई है, अपने कदमों की चापों से, और और गहरे में उतरते हैं, बूए लफजे रूहानी से, कहाँ छुपोगे चहरे से, हाथों की रेखाउं से, अपने कदमों की चापों से, बूए लफजे रूहानी से, नहीं छुप सकोगे सब दिपता है, और सीजे साधे शब्दों में हम कह सकते हैं, कि किसी से मिलना हम को अच्छा लगता है, उस से बात करना अच्छा लगता है, उसके पास बैठना अच्छा लगता है, उसकी याद में जाना अच्छा लगता है, और ऐसा किसी किसी के साथ होता है किसी के साथ नहीं होता है बहुतों के साथ ये नहीं हो सकता बहुत थोड़ा होता है गिंती उंगलियों पर आ सकती है जैसा तो ये है लफजे भूए रूहानी और कदमों की चाप का माने